नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सभी का जेनरान टेक पर मैं हूँ आपका होस्ट है दोस्ट उनील मालविया आज मिलाया हूँ एक बहुत ही बैतरीन सा वीडियो जो शायद आपको बहुत पसंद आएगा तो दोस्तो कितनी अची बात होती है अगर आप Facebook पर एक Profile बनाते यह दोस्तो आप Facebook पर एक Profile बनाते और Automatically बहुत सारे धेर सारे Friend Request आपको मिल जाते बहुत सारे Followers आपको मिल जाते या बहुत सारे Likes Automatically आपकी एक-एक Photo के उपराती या एक-एक Video के उपराती यह possible हमारी जिंदगी में नहीं है बिकॉज यह possibility है उन लोग की जिंदगी में जो celebrities है, शारुप खान शल्मान खान, इन्हें automatically बहुत सारे likes मिल जाते हैं, बहुत सारे friend request मिल जाते हैं, बट यहाँ पर आप भी चाहें, यह दोस्तो अगर आप भी चाहें, तो इतने सारे friends बना सकते हैं, इतने सारे fans बना सकते हैं, आपकी एक एक फोटो पर धेट सारे likes एकटा कर सकते हैं, बहुत सारे followers आप एकटा कर सकते हैं, कैसे यह करना है आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बट दोस्तो यहाँ पर इस वीडियो के आगे बढ़ने से पहले, सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चानल General Tech को और दोस्तो बेल आइकन को दबाए ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए करें, तो चलिए दोस्तो दोस्तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि कैसे आप बहुत सारे फ्रेंड्स बना सकते हैं, फॉलोवर्स बना सकते हैं और एक एक फोटो पर बहुत सारी लाइक्स एकखटा कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे आप अपने Facebook friend list को बहुत हद तक increase कर पाएंगे Automatically आपको बहुत सारे friend request आपको मिल जाएंगे आपके Facebook account पर तो उसके लिए आप सबसे पहले अपने mobile phone पर चले जाए और आप click करेंगे Google Chrome के उपर यहाँ पर आप हमारी official website का नाम लिख ले जो है generaltech.com अगर कोई spelling mistake हो रही है तो हमारे channel का नाम लिखे और उसके बाद लिख दे .com फिर आप menu में चले जाए यह मैंने इस तीन line पर click किया यहाँ पर आप देख पाएंगे online important links यहाँ पर उसके arrow पर click करें तो उसी के नीचे आपको एक और option मिल जाएगा editing tools तो आप click करें editing tools editing tools पर click करने के बाद यहाँ पर आप एक link देख पाएंगे तीसरा, चौता और पाचवा जहाँ पर लिखा गया है facebook auto follower facebook auto friend request और है facebook auto liker तो इन तीनों में से कोई भी आप कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं करूंगा facebook auto friend request आप चाहे तो facebook auto follower भी कर सकते हैं तो हम यहाँ पर click करेंगे चौता option मुझे friend request चाहिए बहुत सारे logo से तो मैंने click कर दिया, अब आप देख पाएंगे एक website है जिस पर हम jump कर चुके है यहाँ पर आप देख पाएंगे login method for auto friend requester तो यहाँ पर आप क्या करें सबसे नीचे चले जाए और यहाँ पर आप देख पाएंगे option लिखा गया है get access token यानि कि सबसे पहले आपको token लिना होगा server से तो click करें click करने के बाद यहाँ पर आपको अपने facebook account से login करना होगा तो बहुत secure login है website के facebook id है उसे आप यहाँ पर input करें और उसके बाद आप password add कर दे और उसके बाद आप click करेंगे नीचे दिये गए option पर जो है generate access token इस पर click करें और जैसे ही आप click करेंगे आपका जो access token है वो create हो चुका है आप देख पाएंगे उपर तो अभी आपको क्या करना है अभी आपको यह जो data है जो उपर दिया गया है उसे आपको करना है copy और उसे आपको नीचे paste करना है तो इसे अप select करें पूरा select कर ले अब आप इसे copy करें उपर copy option है और आप यहाँ पर paste कर दे copy above token and paste below यहाँ पर आपको paste करना है तो इसे click करके रखे दबाए paste और यहाँ पर करे login तो अब आपने click कर दिया है login option पर so login दोस्तों हमने कर लिया है और अब आप यहाँ पर देख पाएंगे कि मेरी जो profile है hello sunil malvya यह लिखकर आ चुकी है यहाँ पर और यह मेरी profile photo आ चुकी है your user id मेरा आ चुका है अब यहाँ पर option दिया गया है use auto request तो अब हम क्या करेंगे पहले मैं आपको मेरी facebook profile दिखा देता हूं तो यह देखे यह है मेरी facebook profile तो दोस्तों यहाँ पर है मेरी facebook profile और यह आप देख पाएंगे तो इस वक्त मुझे कोई friend request नहीं है आप देख पाएंगे यहाँ पर मैंने click किया है so no new request तो अब हम देखते है कि क्या हमारी request जो है हमें automatically यहाँ पर मिलती है के नहीं और कितनी मिलती है वो भी आपको देख कर पता चल जाएगा फिर से चले जाते है हमारे google chrome पर जहाँ पर हमें सिर्फ एक button प्रेस करना है तो हम अब click करेंगे use auto request जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो दोस्तो अब आप चले जाएं आपके facebook profile पर चेक करने के लिए कि क्या आपको automatic friend request आए है या नहीं तो यहाँ पर मैं मेरे facebook profile पर जा रहो और यह दोस्तो आप देख सकते है कि मेरे facebook icon पर यहाँ पर लिखा रहा है 86 यानि कि कम से कम 86 के friend request मुझे मिले है अभी इस समय पर तो दोस्तो यहाँ पर हम click करेंगे हमारे icon पर और यहाँ पर आप देख सकते है कि मुझे 86 friend request आए है और यहाँ पर लड़किया भी है आप देख सकते है सुचीता यादव या अमीरा तो दोस्तो यहाँ पर इस तरीके से आप अपने facebook friend request को बहुत हद तक increase कर सकते हैं इसी step को 4-5 बार repeat करें और बहुत सारे friend request आप add कर सकते हैं कम से कम thousand friends को आप यहाँ पर add कर सकते हैं auto like आप generate कर सकते हैं दोस्तो ऐसे बहुत सारी चीज़े हैं जो आप कर पाएंगे सारा process सेम है हर किसी के लिए आपको यही process करना है सिर्फ आपको अपने हिसाब से वह तरीका select करना है कि आपको actually में क्या करना है तो दोस्तो यह सारा process बहुत ही simple है आप चाहे कुछ भी कर सकते हैं आप चाहे तो आपके Facebook followers बढ़ा सकते हैं या आप चाहे तो Facebook auto friend request या फिर आप auto liker या आपकी photo या आपके वीडियो पर आप auto like generate करा सकते हैं यह तीनों चीज़े आप कर सकते हैं इस तरीके से जो अभी मैं आपको बताया है उमीद है दोस्तो आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा और इसी तरीके से आप बहुत सारे likes बहुत सारे auto friend request या बहुत सारे followers इकटा करें बहुत ही simple सी तकनीक है इसी तकनीक को repeat करते करते कम से कम हजारों friends आप बना सकते हैं तो दोस्तो बहुत ब बहुत सारी धेरों ऐसे वीडियो जो शायर आपकी जिंदगी में आपको बहुत उपर तक लेके जाने के लिए काम आए जैसे कैसे बहुत सारे आप धेर सारे पैसे कमाएं लाखों रूप है एक महीने के अंदर या फिर pen card कैसे बनाना आधार card कैसे बनाना voting ID card electricity bill payment कैसे करना बहुत कुछ भरमार है हमारे चैनल पर जरूर चेक करें हमारे चैनल को एक बार और बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिन शुब हो